नमस्कार, मैं Ramesh Parihar, lecturer government polytechnic college Jodhpur. आज के इस वीडियो से हम एक वीडियो की सीरीज शुरू कर रहे हैं, जिसमें हम board of technical education Rajasthan द्वारा संचालित Diploma in mechanical इंजीनियरिंग के subject CNC and automation, जिसका कि कोड एम ई तीन सौ चार है, इससे संबंधित वीडियो शेयर करेंगे। तो सीएनसी एंड ऑटोमेशन जो सब्जेक्ट है, सबसे पहले हम इस सब्जेक्ट के बारे में जानते हैं कि सब्जेक्ट में हम क्या-क्या पढ़ेंगे। जनरली जो इंडस्ट्रीज़ में हम प्रोडक्शन करने के लिए अगर हम कन्वेंशनल मशीन काम में लेते हैं, जैसे कि lathe machine, milling machine, CNC machine, तो इन मशीन्स से जो प्रोडक्शन होता है वो कम होता है, उसकी स्पीड कम होती है। लेकिन अगर हमें मास प्रोडक्शन चाहिए, मास प्रोडक्शन मीन्स हमें बल्क में या बहुत ज़्यादा मात्रा में अगर हमें प्रोडक्ट किसी चीज़ का प्रोडक्शन करना है, तो उस समय कन्वेंशनल मशीन से हमें प्रोडक्शन करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। साथ ही हर एक प्रोडक्ट के बाद में हमें मशीन को चेंज करना पड़ेगा, इसलिए हम ऑटोमेटिक मशीन काम में लेते हैं। ये जो ऑटोमेटिक मशीन्स होती है, जिनमें सीएनसी मशीन्स होती है, सीएनसी मशीन मतलब कंप्यूटर न्यूमेरिकल कंट्रोल्ड मशीन। ये ऐसी मशीन होती है जो कंप्यूटर से न्यूमेर कंट्रोल होती है। सपोज हमें एक नट बोल्ट का जनरेशन करना है और इस नट बोल्ट कर अगर हमें एक नट या कुछ नट बोल्ट का प्रोडक्शन करना है तो हम उसे कन्वेंशनल मशीन से से कर सकते हैं। लेकिन अगर हमें मास प्रोडक्शन करना है, यानी कि हमें एक साथ बहुत ज़्यादा मात्रा में नट बोल्ट का प्रोडक्शन करना है, तो उस समय कन्वेंशनल मशीन से हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और हर एक के बाद में उसकी टूल सेटिंग के लिए भी बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, तो अल्टीमेटली उसकी जो कॉस्ट है वो बढ़ जाएगी। तो, तो ऐसी कंडीशन में जहाँ हमें मास प्रोडक्शन करना है, हम ऑटोमेटिक मशीन्स काम में लेते हैं। ये जो ऑटोमेटिक मशीन्स होती है, ये कम जनरली कंप्यूटर द्वारा कंट्रोल्ड होती है। मोस्टली जो मशीन्स होती है वो सीएनसी बेस्ड मशीन होती है, कंप्यूटर न्यूमेरिकल कंट्रोल्ड मशीन्स होती है, जिसमें जो है ऑटोमेटिक्स जो है वर्क होता है। तो इस सब्जेक्ट में हम जो है कौन-कौन से टॉपिक के लिए पढ़ेंगे उस पर हम देखते हैं कि हमें कौन-कौन से टॉपिक पढ़ेंगे। सीएनसी मशीन और ऑटोमेशन मशीन में हम सबसे पहला जो टॉपिक पढ़ेंगे वो होगा इंट्रोडक्शन। इस यूनिट में हम CNC machine, NC machine, DNC machine के बारे में इंट्रोडक्शन देंगे कि NC machine means numerical control machines CNC machine is computer numerical control machine, DNC machine direct numerical control machine, SPM machine special purpose machine. In machines में क्या अंतर है और कौन सी मशीन जो है वो किस समय काम में ली जाती है। सेकंड जो चैप्टर है उस वो है कंपोनेंट ऑफ एनसी मशीन, जिसमें हम न्यूमेरिकल कंट्रोल्ड मशीन्स के विभिन्न कंपोनेंट यानी उसके कौन-कौन से भाग होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। तो एनसी मशीन के जो डिफरेंट पार्ट है जैसे floppy disk, hard disk, paper tape, इसके बारे में हम जानकारी देंगे। और साथ में एनसी मशीन में हम कौन-कौन सी कोडिंग काम में लेते हैं, एमसीयू क्या होता है, मशीन कंट्रोल यूनिट क्या होती है, इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। थर्ड यूनिट जो है वो है classification of numerical controlled machines. इस यूनिट में हम सीएनसी मशीन का वर्गीकरण किन-किन आधारों पर होता है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि सीएनसी मशीन का जो वर्गीकरण है वो फीडबैक के सिस्टम के अनुसार होता है, यानी कि सीएनसी सिस्टम हम काम में लेंगे वो उसमें फीडबैक है या नहीं, वो ओपन सिस्टम है या क्लोज सिस्टम है, उसके बारे में हम जानकारी देंगे। उसमें कंट्रोल सिस्टम कौन सा है, उसमें हमने सर्किट की टेक्नोलॉजी कौन सी काम में ली है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। Unit number four, construction detail of CNC machine. जो सीएनसी मशीन्स है उनकी कंस्ट्रक्शन डिटेल कन्वेंशनल मशीनों से किस तरह से डिफरेंट होती है, क्योंकि सीएनसी मशीन में जो होती है उसमें बहुत हाई स्पीड में होता है, इसमें प्रोडक्शन रेट ज़्यादा होती है, तो इसमें टूल की जो है स्पीड है होगी वो ज़्यादा होगी और साथ में जो प्रोडक्शन जो हमें हो रहा है वो भी ज़्यादा होगा। तो इसमें स्पीड ज़्यादा होती है और फोर्स ज़्यादा होता है, तो इसलिए इसमें वाइब्रेशंस भी ज़्यादा होंगे। तो इसलिए इसका जो स्ट्रक्चर है वो कन्वेंशनल मशीनों से थोड़ा सा डिफरेंट होगा। साथ ही इसमें जो चूँकि प्रोडक्शन रेट ज़्यादा होती है तो चिप जो जनरेट होती है वो भी अलग-अलग, उसकी भी जो स्पीड है वो भी ज़्यादा होगी। तो इसका जो चिप रिमूवल सिस्टम है वो भी कन्वेंशनल मशीन से थोड़ा अलग होता है। दूसरा इसमें हाई स्पीड होती है तो इसकी जो ड्राइव सिस्टम है वो भी अलग-अलग होती है। ये जो ड्राइव सिस्टम है न्यूमेटिक कंट्रोल भी हो सकती है और इलेक्ट्रिकली कंट्रोल्ड भी हो सकती है। तो इस कंस्ट्रक्शन से संबंधित जो डिटेल है हम वो यूनिट नंबर फोर में पढ़ेंगे। यूनिट नंबर फाइव जो है वो है Tooling of CNC machine. CNC machine की जो टूलिंग होती है वो कन्वेंशनल मशीनों से थोड़ी डिफरेंट होती है। तो इसमें हमारा ये एम होता है कि जो है हमें इस प्रोडक्शन में कम से कम टाइम लगे। तो इसके लिए हम विभिन्न प्रकार के टूल जैसे क्वालिफाइड टूल, प्रीसेट टूल जो पहले से ही जिसकी हम प्री सेटिंग पहले से ही बाहर से कर देते हैं और उसके बाद में सीधा हम इसे सीएनसी मशीन में इंसर्ट करते हैं। आ, साथ ही हम इसमें इंडेक्सिंग टूल के बारे में भी डिस्कस करेंगे। ये जो सारे जो टूल होते हैं वो सीएनसी मशीन की हाई स्पीड और हाई एक्यूरेसी को ध्यान में रखते हुए बनाए जाते हैं। छठा जो यूनिट है वो है fundamental of part programming. CNC machine को ऑपरेट करने के लिए हम जो है एक कंप्यूटर के द्वारा उसमें हम कुछ प्रोग्रामिंग देते हैं और प्रोग्रामिंग से जो है वो एमसीयू इंस्ट्रक्शन लेता है और फिर जो मशीन टूल है वो वर्क एग्जीक्यूट करता है। तो सीएनसी मशीन्स को इंस्ट्रक्शन देने के लिए हम विभिन्न प्रकार के कोड काम में लेते हैं, जैसे एम कोड, जी कोड। ये कोड क्या है और कौन सा कोड क्या इंस्ट्रक्शन देता है, इसके बारे में हम इस यूनिट में डिस्कस करेंगे। साथ में ही सीएनसी मशीन्स में हम कौन से एक्सिस आइडेंटिफिकेशन सिस्टम काम में लेंगे, टूल का मूवमेंट होगा उसके लिए हम कौन से टूल काम में लेंगे, हमें स्पीड देनी है तो उसके लिए हम कुछ फिक्स कोड देंगे, फीड के लिए कुछ कोड स्पीड कोड देंगे। तो इन सब के बारे में हम डिस्कस है वो इस पार्ट प्रोग्रामिंग से रिलेटेड यूनिट सिक्स में करेंगे। यूनिट सेवन जो है वो है एडवांस पार्ट प्रोग्रामिंग। इसमें हम पार्ट प्रोग्रामिंग से कुछ एडवांस में जैसे सब प्रोग्रामिंग क्या होता है, do loop क्या होता है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। Eighth chapter computer aided part programming. कुछ मशीन्स होती है जिसमें हम कुछ शॉर्ट प्रोग्राम काम में लेते हैं, इसमें हमें पार्ट प्रोग्रामिंग की तरह लंबा प्रोग्राम नहीं लिखना पड़ पड़ता। तो इसके लिए कुछ फिक्स लैंग्वेज होती है, कॉम्पैक्ट सेकंड, एपीटी लैंग्वेज। तो ये लैंग्वेज क्या होती है इसके बारे में हम इसमें चैप्टर में डिस्कस करेंगे। यूनिट नंबर नाइन जो है वो है रोबोटिक्स। इस यूनिट में हम रॉबिन रोबोट्स की टर्मिनोलॉजी क्या होती है, उसका उसका मैनिपुलेटर्स क्या होता है, कौन कौन से टाइप्स के रोबोट्स हो सकते हैं, रोबोट्स का पावर सिस्टम क्या होता है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। Unit number ten is the automation in manufacturing.
इंडस्ट्रीज़ में आजकल जो है, जो बहुत सॉफ्ट जो इंडस्ट्रीज़ होती है, उसमें जो मैन्युफैक्चरिंग वर्क होता है वो ऑटोमेटिक होता है। तो उस ऑटोमेटिक के लिए हम बहुत सी न्यू टेक्नोलॉजी काम में लेते हैं, जैसे C I M computer integrated manufacturing या F M S flexible manufacturing system, group technology G T and C A P P computer aided process planning. तो ये जो सारी जो चीज़ होती है, ये जो न्यू टेक्नोलॉजी है, ये टेक्नोलॉजी क्या है, तो इनसे related same F M S G T आदि के बारे में जो हम डिस्कस है यूनिट नंबर टेन में करेंगे। Thank you. अब सी एन सी मशीन के लिए जब हम इसमें डिस्कस करेंगे तो हम कौन-कौन सी रेफरेंस बुक काम में लेंगे। तो सबसे पहली जो रेफरेंस बुक है वो C N C machine programming and application by Aditan and Pabla, जो कि new age public new age international publication की है। सेकंड बुक्स है C N C machine by Dhanpat Rai and sons. Third जो है CAD and CAM Grover by Tata McGraw Hill. Fourth है computer aided manufacturing by Rao Kundra and Tiwari. Fifth है कैम विक्रम शर्मा, जिसके जो पब्लिकेशन है वो S K Kataria and sons है। फोर्थ सिक्स है कैम बाई एस विशाल, जो कि S K Kataria and sons की है। इसमें यूनिट नंबर वन से एट जो है वो उसके लिए हम बुक नंबर वन फॉलो करेंगे, C N C machine by Aditan and Pabla. तो अपना जितना भी सिलेबस है वो book number one book C N C machine by Aditan and Pabla में कवर हो जाएगी और हम इसी बुक को फॉलो करेंगे। यूनिट नंबर नाइन जो है robot and automation in manufacturing, इन दोनों के लिए हम बुक नंबर फाइव और सिक्स जो S K Kataria and sons की है इसको हम फॉलो करेंगे। Thank you.